जोशिमट संकट पर पीएम कारण ले करेगा हाई लेवल मीटिंग पीएम मोधी के प्रधारन सच्छिव की बैठक में कैबिनेट सेकेटरी और बड़े अधिकारियों के अलावा एंडियमे के सदस्य भी होंगे शामिल मीटिंग में वीजो कॉन्फरेंसिंग से जुड़ेंग जोशिमट में बढ़ती दरारों और बड़े-बड़े भूसकलन की वज़े से लोग यहां से पलाइन कर रहे हैं मद्रुदेश के इंदौर में शुरू हुआ प्रवासी भारती सम्मेलन दुनिया भर से आए भारती बूल के लोग हुए शामिल कल पीए मोधी करेंगे सम्मेलन का आपचारिक उन्भातर मोधी जी के नित्रुपन दुनिया को जिसा दिखा रहा है और प्रधान मंद्री जेन असंकल्प लिया है आत्म निरवर भारत करेंग आरे से प्रमक मोहन भागवत का हिंदू हिंदू समाज और हिंदू राष्ट्र पर बड़ा बयान कहा हम सब का दियने एक ही है हिंदू समाज है हमारा हिंदू राष्ट्र है 40,000 वर्षों से हमारा डियने एक है हिमाचर प्रदेश में सुखु सरकार की मंत्री मंदल का वस्तार साथ नए मंत्री बनाए गए राजपाल राजींद्र विश्वनात अलेकर ने दिलाई मंत्रियों को पद और गोपनियता की शपत दिली के कंगावला केस में बड़ा परदाफाश आरोपियों ने पूश्टाच में कुबूल किया कि उन्हें पता था कि अंजली कार के नीचे फस्टी थी पहले की पूश्टाच में आरोपियों निपेज म्यूजिक सिस्टम की सुनाई थी जूटी कहान कि अलोजी पर घुसपैट की बड़ी कोशिश नाकाम वाला कूट में घुसपैट के समय सेना ने दो आतंगवादियों को किया धेर इलाकी की घेराबंदी की बाद पूरे इलाकी में सर्च उपरेशन दिली में आज इस सीजन की सबसे ठंडी सुबह सबतर जंग में यून्तम तापमान एक दशबलब नौड डिग्री रिकॉर्ड अगले पुछ दिन इसी तरह का तापमान बने रहने कानुमार न्यूज एटिन इडिया लगतार बना हुआ है देश का नंबर वन हीदी न्यूज चैनल दर्शकों ने खबरों के लिए निदर होकर उठाता है लोगों की नंबर वन पसंद बनता है वो जो सिफ रफटार नहीं जिमेतारी पर भी विश्वास रखता है देश का नंबर वन न्यूज चैनल बनता है वो जो देशित और जनहित दोनों को सर्वो परी समझता है न्यूज एटिन इडिया नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख में देश का नंबर वन हिंदी न्यूज चैनल न्यूज देटिन इडिया आपके साथ हूं मैं लवीन राज न्यूज देटिन इंडिया की बाश्चाहत लगता कायं है नमस्कार आपके साथ मैं हूँ पूज और सबसे सटीक और भरोसे बंद खबरों के लिए देश डियक बाग फिर न्यूज एटिन इंडिया पर भरोसा जताया है नमस्कार मैं हूँ आपके साज स्पीट को और न्यूस एचिन इंडिया देश्ट का नंबर वन चैनल बना हुआ है हम पर भरोसा जताने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद